हेलो बच्चों, तो भाई कैसे हो आप सभी? I hope सारे बच्चे एकदम अच्छे होंगे, एकदम बड़े होंगे और एकदम मस्त होंगे बच्चों। तो भाई क्या हाल चाल है सबके? सब बढ़िया एकदम? चलो भाई, तो देखो तुम्हारी जो mind map series है उसमें मैथमेटिक्स के अगले चैप्टर को लेकर मैं आ चुका हूं, जिसका नाम है एरियाज रिलेटेड टू circle. ठीक है, जहां पर हम कुछ इस area, ऐसे एरियाज जो कि circle से रिलेटेड हैं उनके हम area निकालेंगे। ठीक है, जिनमें से सबसे पहले आता है सेक्टर का area, फिर आता है सेगमेंट का area, length of the arc के बारे में ही बात करेंगे। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें से वन मार्क टू मार्क वाले क्वेश्चन बनते हैं, और अगर बना तो सीधा चार मार्क्स वाला क्वेश्चन भी बन सकता है। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये, और है कुछ नहीं इसमें, केवल और केवल दो तीन फॉर्मूलाज हैं। अगर वो फॉर्मूलाज तुम्हें याद है तो तुम आराम से इस पूरे चैप्टर में से आने वाले किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, तो बिना कोई देर करे, बिना कोई टाइम लगाए सीधा शुरुआत करते हैं भाई कमल भैया के साथ अपना इस सीरीज के अगले चैप्टर की। ठीक है, तो चलो भाई, तो आपका बेसिक से लेकर चलूंगा मैं ताकि सारी चीजें अच्छे से समझ में आ जाएं। तो सबसे पहले circle के बारे में बात करते हैं। सबको पता है कि circle क्या होता है भाई, अपना किसी एक पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पे जो प्रेजेंट सारे पॉइंट्स होते हैं, अगर आप उन्हें जोड़ दो तो आपके पास circle बन जाता है। ठीक है, अब यहां पर अगर हम बात करें तो circle की अगर हमारे पास रेडियस are है, ठीक है, रेडियस क्या होती है, सेंटर से पेरीमीटर तक की हमारी जो या सरकमफ्रेंस तक की जो डिस्टेंस होती है वो रेडियस होती है। अगर ये आर है, क्या है, आर है, ठीक है, this is radius, radius, ठीक है, और ये क्या है अपना, ये है डायमीटर यानी कि डी। ये क्या है, ये पूरा होता है डायमीटर। रेडियस क्या होती है, डायमीटर की हाफ होती है, सब हमें पता है। तो अगर हमारा circle की जो रेडियस है वो आर है तो उसका पेरीमीटर क्या होता है, टू पाई आर होता है, और एरिया ऑफ circle होता है पाई आर स्क्वायर. ये बेसिक बेसिक फॉर्मूलाज हैं जो मैं रिवाइज करा रहा हूं क्योंकि इनकी जरूरत पड़ेगी। ठीक है, इनकी जरूरत पड़ेगी। तो पेरीमीटर ऑफ circle हो गया टू पाई आर और एरिया ऑफ circle होता है पाई आर स्क्वायर, है ना। इसके बाद अगर हम बात करें सेमी circle के लिए, तो सेमी circle के लिए पेरीमीटर क्या होता है आपका, टू पाई आर का हाफ कर दो तो कितना हो गया पाई आर, और उसमें क्या करो अपना जो रेडियस है वो दो बार ऐड कर दो, तो यानी कि pi r plus two r. ठीक है, तो ये पेरीमीटर हो गया। और area निकालने के लिए क्या करते हैं हम, सेमी circle का हमारे circle के area का हाफ कर देते हैं, यानी कि pi r square by two, खत्म बात। ठीक, तो ये बात हो गई सेमी circle की। अब बात कर लेते हैं कि circle में आर्क क्या होता है। ठीक है, तो देखो किसी भी circle को उठाओ, कोई भी एक circle ले लो, ठीक है, और उसके सरकमफ्रेंस पे दो पॉइंट्स ले लो। जैसे कि ये circle है, इसके सरकमफ्रेंस पे दो पॉइंट्स ले लिए हमने, कौन कौन से, एक पॉइंट हो गया ये ए और एक पॉइंट हो गया ये बी। ठीक है, इन दोनों पॉइंट्स को मिलाने के लिए जो आपका सरकमफ्रेंस का area लिया जा रहा है जो सरकमफ्रेंस का पार्ट लिया जा रहा है इन दोनों पॉइंट्स को मिलाने के लिए, वही तुम्हारा क्या हो गया, आर्क हो गया। वही तुम्हारा क्या हो गया, arc. The arc of a circle is defined as the part of segment of the circumference of a circle. मतलब सरकमफ्रेंस का ही छोटा सा कोई पार्ट आपका क्या हो जाता है, उसका आर्क हो जाता है। ठीक है, जैसे कि यहां पर ए बी है। ठीक, इतना सबको क्लियर हो गया। अब बात करते हैं बच्चों हमारा किसी circle के अगर तुम्हें आर्क की लेंथ निकालनी है, ठीक है, तो मान लो आपके पास circle है, ठीक है, circle की रेडियस है आर, ठीक, और आपके पास एक आर्क बन रहा है कुछ इस तरीके से, आपका ए बी, ठीक है, ए बी आपका आर्क बन रहा है ये रहा, और आपको इस ए बी आर्क की लेंथ निकालनी है। तो देखो आपको पहले पता करना पड़ेगा कि ये जो ए बी आर्क है ये आपका circle के सेंटर पे कितना एंगल बना रहा है। ठीक है, अगर आपको ये एंगल मिल गया, मान लो ये एंगल है थीटा, ठीक है, रेडियस are है और जो तुम्हारा आर्क है वो circle के सेंटर पे थीटा एंगल बना रहा है, तो तुम्हारा जो लेंथ ऑफ द आर्क का फॉर्मूला है वो होता है कितना, ये होता है theta by 360 into two pi R. मतलब कि आपका जो पेरीमीटर का फॉर्मूला होता है या सरकमफ्रेंस का जो फॉर्मूला होता है circle के, उसमें थीटा बाय 360 से मल्टीप्लाई कर दो, बात खत्म, बात खत्म। ठीक है, आर्क ऑफ द लेंथ क्या आ गई भैया, theta by 360 into two pi R. ठीक है, थीटा क्या है यहां पर, थीटा हमारा वो एंगल है जो कि आर्क से किस पर बन रहा है, सेंटर ऑफ द circle पर बन रहा है। ठीक है, ये हो गया बच्चों सबसे पहला formula, length of an arc of an sector, length of an arc of a sector of angle theta. मतलब कि या तो ये जो आपका आर्क है, ठीक है, इसकी जो लेंथ है वो कैसे निकली हमारी, theta by 360 into two pi R से, खत्म बात। अब इसके बाद क्या बात कर लेते हैं हमारा सेक्टर की। सेक्टर ऑफ अ circle क्या होता है, सेक्टर ऑफ अ circle क्या होता है, क्योंकि ये मेन चीज है, इसमें से क्वेश्चन आएगा 110%, तो इसे तमीज से समझ लेना। सेक्टर ऑफ circle को तमीज से समझ लेना क्या होता है। तो देखो आपका जब आप किसी circle के दो रेडियस को मिलाते हो, ठीक है, और एक आर्क को मिलाते हो, तो इनसे बनने वाला जो area होता है वो हमारा क्या होता है, वो हमारा होता है सेक्टर। ठीक है, और जब आप एक सेक्टर बनाते हो ना तो आपका पूरा circle दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है। तो जो छोटा वाला पार्ट होता है, जैसे कि तुम यहां पर देख सकते हो, ये छोटा वाला पार्ट है जिसे मैं अभी शेड कर रहा हूं, इसे हम बोलते हैं माइनर सेक्टर, ठीक है, और जो बड़ा वाला पार्ट होता है इसे हम बोलते हैं मेजर सेक्टर, ठीक है। The area formed by an arc and two radii joining the end points of the arc called sector. मतलब कि दो रेडियस को उठा लो, ठीक है, और एक आर्क को उठा लो, तो जो आपका area बनेगा वो तुम्हारा हो जाएगा सेक्टर, ठीक। जो छोटा वाला area है वो क्या हो जाएगा, माइनर सेक्टर, जो बड़ा वाला area है मेजर सेक्टर। अब इसका area निकलता कैसा है, देखो इसका area ही निकालना हमारा सबसे बड़ा काम है, ठीक। तुम्हारे पास एक circle है, ठीक है, उसका सेंटर है ओ, रेडियस है आर, ठीक है, तुमने दो रेडियस उठाई, तुमने दो रेडियस उठाई और क्या करा, मिला दी, और तुमने एक आर्क रेडी कर लिया। क्या रेडी कर लिया, एक आर्क भी रेडी कर लिया। तो तुम्हें क्या करना है, तुम्हें अब इसका area निकालना है। क्या, किसका area निकालना है भाई, इसका area निकालना है अब तुम्हें। तो इसके लिए भी तुम्हें क्या पता करना पड़ेगा, सबसे पहले तुम्हें पता करना पड़ेगा the angle made by the arc on the centre, ठीक है। तो जो ये एंगल बनेगा ये आपको पहले पता करना पड़ेगा, तभी आपका काम चलेगा, ठीक। मान लो जो तुम्हारा एंगल बनता है वो थीटा है, सेंटर पे जो आर्क तुम्हारा एंगल बना रहा है वो थीटा है, रेडियस तुम्हारी आर हो गई, मैं ऑलरेडी बोल चुका हूं, ठीक है। तो यहां पर जो तुम्हारे इसके area का फॉर्मूला हो जाएगा, माइनर सेक्टर के area का जो फॉर्मूला हो जाएगा वो होगा क्या, circle के area में थीटा बाय 360 से मल्टीप्लाई कर दो, बात खत्म। Theta by 360 into pi r square, खत्म, छुट्टी, टाटा बाय बाय, गया, गुड बाय, हो गया, ठीक है। तो भैया तुम्हारा क्या आ गया, तुम्हारे पास आ गया area of sector is equals to theta by 360 into pi r square, ठीक है। A R length of the arc क्या था, लेंथ ऑफ द आर्क था theta by 360 into 2 pi r, और तुम्हारा area ऑफ सेक्टर क्या हो गया, माइनर सेक्टर का area कैसे निकलेगा, theta by 360 into pi r square. अब देखो माइनर सेक्टर का area निकालना आ गया, theta by 360 into 2 pi r कर दोगे, मेजर सेक्टर का कैसे निकलेगा, तो बस कुछ नहीं करना, पूरे circle में से बस ये जो माइनर सेक्टर है इसका area सब्ट्रैक्ट कर दो, तुम्हारा काम हो जाएगा, ठीक है। अगर मेजर सेक्टर का area निकालना है तो सिंपल सी बात है, तुम्हारा क्या आ जाएगा, तुम्हारे पास आ जाएगा सिंपल क्या, area of major sector. Major sector क्या होता है उधर लिखा हुआ है, ठीक है, पढ़ना है पढ़ लो, नहीं तो मैं सीधा बात करता हूं, ऑलरेडी समझा चुका हूं। Is equals to area of circle यानी कि पाई आर स्क्वायर माइनस हमारे पास क्या हो जाएगा, area ऑफ माइनर सेक्टर, बात खत्म, माइनर सेक्टर खत्म, बात हो गया, ठीक है। area ऑफ माइनर सेक्टर बात खत्म, पूरे circle के area में से माइनर सेक्टर का area सब्ट्रैक्ट कर दो, खत्म बात। या फिर एक दूसरा तरीका भी है, अगर तुम्हें यह पता चल जाए कि तुम्हारा मेजर सेक्टर जो है, तो ये जो बड़ा वाला आर्क है ये कितना एंगल बना रहा है, ये कितना एंगल बना रहा है, अगर तुम्हें ये पता चल जाए तो फिर तुम क्या कर सकते हो, इस एंगल के हिसाब से तुम theta by 360 minus into pi R square लगाकर भी मेजर सेक्टर का area निकाल सकते हो। ये भी एक तरीका है, ठीक है। तो भाई देखो अब जो फॉर्मूला थे वो इतने ही थे, ठीक है, फॉर्मूला जो थे वो इतने ही थे। सेक्टर का area कैसे निकालना है मैंने बता दिया, ठीक है। माइनर सेक्टर का निकालोगे, उसके बाद पूरे circle के area में से माइनर सेक्टर का area घटा दोगे, मेजर सेक्टर का area आ जाएगा, खत्म बात, इतना ही था, ठीक है। अब इसके बाद आता है सेगमेंट, ठीक है। सेगमेंट कब बनता है बच्चों, जब आप किसी circle में एक कॉर्ड को बनाते हो तो आपका circle जो है वो टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, उन्हीं पार्ट्स को हम सेगमेंट बोलते हैं। छोटे वाले पार्ट को माइनर सेगमेंट, बड़े वाले पार्ट को मेजर सेगमेंट, ठीक है, सिंपल सी बात है। अब बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि सर कॉर्ड्स क्या, कॉर्ड क्या होती है, तो बेटा मेरे लाल, कॉर्ड होती है कोई भी ऐसी लाइन जो कि circle के किसी दो पॉइंट को मिला रही हो, ठीक है। circle के किसी दो पॉइंट को अगर कोई लाइन मिला रही है तो वो कॉर्ड होती है, जैसे कि यहां पर नीचे बनी हुई है। तो आपने जैसे ही कॉर्ड बनाई, दो पार्ट में circle डिवाइड हो गया, छोटे वाले पार्ट को माइनर सेगमेंट, बड़े वाले पार्ट को मेजर सेगमेंट बोल देंगे। अब सेगमेंट का area कैसे निकलता है ये थोड़ा समझने वाली बात है, ठीक है। तो भाई देखो area ऑफ सेगमेंट कैसे निकलेगा ये थोड़ी समझने वाली बात है, तो तमीज से समझने की कोशिश करना। अपने पास ये circle है, ठीक है, थोड़ा और इसे वो कर लेते हैं, थिक कर लेते हैं भाई, ताकि और अच्छे समझ में आ जाए। ये अपने पास circle है भाई, कोई रेडियस आर का, ठीक है, इसकी तुमने एक कॉर्ड जो है वो मिला दी, ठीक है, ये रही भाई, ये कॉर्ड उठाओ और मिला दो, ये हो गई छुट्टी, ये कॉर्ड हो गई ए बी, ठीक। इसका कोई सेंटर है यहां पर, ठीक है, ये इसका सेंटर हो गया, थोड़ा सा और साइड में कर लेते हैं, ठीक है, ये इसका सेंटर हो गया, सेंटर ओ, ठीक। अब देखो तुम्हें क्या करना है, तुम्हें इस सेगमेंट का, इस माइनर सेगमेंट का area निकालना है, इस माइनर से सेगमेंट का area निकालना है। तो देखो अगर मैं क्या करूं, मैं ए से मिला देता हूं किसे, मैं ए से मिला देता हूं हमारा ओ को, और मैं इधर हमारा बी से भी मिला देता हूं ओ को, ठीक है, ए से ओ को मिला दिया मैंने, और मैंने इधर बी से भी ओ को मिला दिया, है ना। तो ये दोनों क्या है, ए ओ और ओ बी दोनों की दोनों हमारी रेडियस है, दोनों की दोनों हमारी रेडियस है, ये भी रेडियस है और ये भी रेडियस है, ठीक है। तो अब अगर तुम ध्यान से देखो तो तुम्हारा ओ ए, यहां पर हम मान लेते हैं हमारा जो सेगमेंट है यहां पर ये जो आर्क है, ये आर्क हमारा सी ले लेते हैं। तो हमारे पास ओ ए सी बी क्या बन रहा है? ओ ए सी बी, ये एक सेक्टर बन रहा है या नहीं बन रहा? ओ ए सी बी हमारा एक सेक्टर बन रहा है या नहीं बन रहा? बन रहा है, सीधी सी बात है। तुम्हारा दो रेडियस है और एक आर्क है, तो हमारे पास ओ ए सी बी क्या बन रहा है? एक सेक्टर बन रहा है, ठीक है। हमें क्या निकालना है? हमें ए सी बी सेगमेंट का area निकालना है। तो कैसे निकाल सकते हो, ध्यान से देखो जरा। अगर मैं तुमसे बोलूं कि तुम ऐसा कर दो कि तुम अपने इस सेक्टर के area में से क्या करो, इस ट्रायंगल के area को सब्ट्रैक्ट कर दो। सेक्टर के area में से इस ट्रायंगल के area को सब्ट्रैक्ट कर दो, तो क्या बचेगा भाई? सोच के देखो जरा, सोच के देखो क्या बचा। अगर तुमने इस पूरे सेक्टर के area में से इस ट्रायंगल के area को सब्ट्रैक्ट कर दिया तो तुम्हारे पास क्या बचा? तुम्हारे पास बचा केवल इस सेगमेंट का area. तो सेगमेंट का area ऐसे ही निकलता है बच्चों, इसका कोई फॉर्मूला नहीं है, यही एक तरीका है जैसे तुम सेगमेंट का area निकाल सकते हो। क्या करके? Area of segment ACB is equals to area of sector, sector OACB minus area of triangle OAB। बात खत्म। अगर आपने ये कर दिया, मैं अंदर ही लिख देता हूं area of triangle OAB, अगर आपने ये कर दिया तो आपके पास सेगमेंट का area आ जाएगा माइनर सेगमेंट का। मेजर सेगमेंट का कैसे निकालेंगे? मेजर सेगमेंट का फिर वही तरीका, पूरे circle के area में से माइनर सेगमेंट के area को घटा दो तो मेजर सेगमेंट का area आ जाएगा, बात खत्म। तो ये मेथड है जिससे आप निकाल सकते हो area ऑफ अ सेगमेंट, ठीक है। इसके लिए कोई फॉर्मूला नहीं है। अब आ जाते हैं बच्चों इन्हीं दो तीन चीजों पर जो हमने अभी पढ़ी हैं, सेक्टर, सेगमेंट, ठीक है, और लेंथ ऑफ आर्क। इन्हीं पर बेस्ड तुम्हारे क्वेश्चन आएंगे। तो बेसिक से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेते हैं। जैसे कि तुम्हारे पास सबसे पहला क्वेश्चन यह आ गया कि perimeter of a sector of a circle whose central angle is 90 degree, तो आपको थीटा की वैल्यू मिल गई 90 डिग्री, है ना, और आपको रेडियस मिल गया 7 सेंटीमीटर। बहुत ही इजी है ये तो, ये तो बहुत ही इजी है। क्या आ जाएगा आंसर? तुम्हें क्या निकालना है? पेरीमीटर ऑफ अ सेक्टर, यानी कि लेंथ ऑफ द आर्क निकालनी है हमें, हमें निकालनी है लेंथ ऑफ द आर्क। क्या हो जाएगी बच्चों ये? ये हो जाएगी हमारी सिंपल कितना, देखो भाई ये हो जाएगा हमारा theta upon 360 degree into Pi two pi r. तो अपने पास क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा थीटा की वैल्यू हो गई 90 degree upon 360 degree into two into pi की वैल्यू होती है 22 बाय सेवन इंटू आर की वैल्यू है सेवन, सेवन से सेवन कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। 90 से इसे डिवाइड करेंगे तो कितना आ गया 4, 4 से इसे डिवाइड करोगे तो आ गया 2, 2 से इसे डिवाइड करोगे तो ये आ गया अपने पास कितना, ये आ गया हमारा 11, 11 सेंटीमीटर आ गया, ठीक है, 11 आ गया बच्चों। ये क्या आ गया, देखो अगर तुम एक circle बनाते हो ऐसे, ठीक है, उसके अंदर तुमने एक सेक्टर बनाया ऐसे, तो अभी तुमने क्या निकाला है, अभी तुमने केवल लेंथ ऑफ आर्क निकाली है, ठीक है। तुमने क्या निकाला है, तुमने लेंथ ऑफ आर्क निकाली है। तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हें पूरे सेक्टर का पेरीमीटर चाहिए, तो यानी कि सेक्टर के पेरीमीटर में तो ये भी आ जाएगा, सेक्टर के पेरीमीटर में तो ये भी आ जाएगा, तो यानी कि तुम्हें ये तीनों चीज चाहिए। ये तुम्हारे पास 11 आ चुकी है, ठीक है, ये तुम्हारे पास क्या है, रेडियस है 7 7, तो 11 प्लस 7 प्लस 7 होगा, तो यानी कि हमारे पास जो वैल्यू निकल कर आ जाएगी वो कितनी होगी, देखो यहां पर ही कर देता हूं मैं साइड में, हमारे पास जो वैल्यू आ जाएगी देखो वो होगी हमारी perimeter of sector is equal to length of arc 11 plus radius plus radius, तो हमारे पास कितना आ गया, ये हो जाएगा हमारे पास कितना, 25 सेंटीमीटर, ठीक है। तो 25 सेंटीमीटर हमारा आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो गया, option number B is absolutely correct. खत्म बात, क्लियर है भाई? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, आराम से हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा तगड़ा रखते हैं। क्या कह रहा है, find the area of a sector of a circle with radius 6 centimetre and angle is 60 degree. तो area निकालना है, area ऑफ सेक्टर। मैं डायरेक्ट बात करता हूं अब क्वेश्चन की, ठीक है, सॉल्यूशन की। थीटा अपॉन 360, थीटा की वैल्यू है 60 डिग्री अपॉन 360 इंटू रेडियस है 6, तो 2 पाई कितना हो जाएगा, area निकालना है यानी कि पाई आर स्क्वायर, तो पाई इंटू आर स्क्वायर, तो अपने पास क्या हो जाएगा, इससे डिवाइड कर लेंगे तो ये हो जाएगा one upon six into twenty two by seven into R square, तो आर की वैल्यू है 6, तो 6 इंटू 6, 6 से 6 कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। अपने पास वैल्यू क्या आ जाएगी, ये हो जाएगा हमारे पास, ये वैल्यू आ गई सिक्स टू जा ट्वेल्व, टू कैरी वन, सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व और वन थर्टीन, तो one thirty two by seven centimetre square हमारे पास वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। इसे चाहे तो आप आगे सॉल्व कर सकते हो, ठीक, क्लियर है भाई? ये भी हो गया, इजी क्वेश्चन है, आराम से हो जाएंगे। अब देखो एक तगड़ा क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, अब इस क्वेश्चन को तुम कैसे सॉल्व करोगे, यहां पर हमें एरिया ऑफ सेगमेंट निकालना है। तो देखो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए तरीका तुम जानते हो, तुम्हें पहले एरिया ऑफ सेक्टर निकालना पड़ेगा, ओ बी वाई ए या O A Y B, area of sector निकालो, उसके बाद एरिया ऑफ दिस ट्रायंगल निकालो, और उसके बाद क्या करो, अपना माइनस कर दो सेक्टर के एरिया में से। तो कैसे होगा, देखो ए ओ बी तुम्हें एंगल गिवन है 120 डिग्री, तुम्हें रेडियस पता है 21, तो देखो सबसे पहले आ जाएगा हमारा area of O A Y B, यानी कि एरिया ऑफ सेक्टर निकाल रहे हैं, तो ये हो जाएगा theta upon 360 into pi R square. ठीक है, कितना हो जाएगा, थीटा की वैल्यू हो गई 120 degree upon 360 degree into pi की वैल्यू हो गई 22 बाई 7 इंटू आर की वैल्यू है 21, तो 21 इंटू 21 है ना। सॉल्व कर लो, 0 से 0 गया, 12 से डिवाइड करेंगे तो ये आ गया 1 बाई 3 इंटू 22, 7 से इसे काटेंगे तो ये आ गया अपने पास 3 इंटू 3 इंटू 21, 3 से 3 कैंसिल आउट हो गया, अपने पास बचा क्या 21 इंटू 22, तो ये हो जाएगा 21 इंटू 2 हो जाएगा 42, 2 कैरी गया 4, 21 इंटू 2 तो ये हो जाएगा 42 और 4, तो ये आ गया 462। कितना आ गया 462, हाँ तो ये आ गया 462 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो एरिया ऑफ सेक्टर तो निकल कर आ गया, ये तो बहुत आसान था। ठीक है, लेकिन एरिया ऑफ सेगमेंट कैसे निकले, यहां पर एरिया ऑफ ट्रायंगल कैसे निकलेगा, तो देखो इसके लिए भाई तुम्हें तिगड़म लगानी पड़ेगी बढ़िया वाली। कैसे, देखो सबसे पहले तुम यहां से डालोगे एक परपेंडिकुलर, ठीक है, कहां से, ओ से ए बी पर एक परपेंडिकुलर डालोगे तुम। मैं समझा रहा हूं करना क्या है, मैं समझा रहा हूं करना क्या है। ओ से ए बी पर परपेंडिकुलर डालोगे, ओ से ए बी पर परपेंडिकुलर डाला। अब तुम्हें पता है कि हाइट इनटू बेस होता है, तो तुम्हें मान लो ये परपेंडिकुलर है हमारा डी, तो तुम्हें ओडी चाहिए और एबी चाहिए। हमें पता है area of triangle 1/2 base into height, तो एबी और ओडी चाहिए हमें। कैसे निकलेंगे, सबसे पहले आप क्या करोगे, ट्रायंगल ओबीडी और ओएडी इन दोनों को प्रूव करोगे क्या, इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करोगे। ठीक है, कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने के बाद तुम्हारे पास आ जाएगा AD is equals to DB। मैं डायरेक्ट बता रहा हूं, इस क्वेश्चन में टाइम लगेगा क्योंकि काफी। ठीक है, AD is equals to DB आ जाएगा, ठीक, और तुम्हारे पास क्या आ जाएगा, एंगल AOD और BOD इक्वल आ जाएंगे, यानी कि ये एंगल भी 60 डिग्री हो जाएगा और ये एंगल भी 60 डिग्री हो जाएगा। उसके बाद तुम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज का इस्तेमाल करके क्या कर सकते हो, पहले डीबी अपॉन ओबी, तो क्या है भाई 60 डिग्री के लिए डीबी क्या होगा, 60 डिग्री के लिए डीबी परपेंडिकुलर है, ओबी हाइपोटेन्यूज है, तो क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज किसकी वैल्यू होती है, साइन थीटा की, तो sine 60 degree is equals to हो जाएगा डीबी अपॉन ओबी। यहां से तुम्हें वैल्यू मिल जाएगी डीबी की। ठीक है, डीबी का डबल कर दोगे वैल्यू आ जाएगी किसकी, एबी की, एबी की वैल्यू आ गई। अब क्या करो, और क्या निकालना है हमें, और निकालना है ओडी। तो ओडी क्या है 60 डिग्री के लिए बेस, तो बेस और हाइपोटेन्यूज में क्या बन जाएगा cos theta, cos 60 degree is equal to हो जाएगा बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। उसका इस्तेमाल करके ओडी की वैल्यू निकालो, फिर तुम्हारे पास क्या आ जाएगा, AREA ऑफ ट्रायंगल हो जाएगा one upon two A B into OD. Solve करो, ट्रायंगल के AREA निकल कर आएगा, उसे सब्ट्रैक्ट कर देना 462 में से, तुम्हारे पास आंसर निकल कर आ जाएगा। ठीक है, ये सिंपल सा मेथड है किसका, ये सिंपल सा मेथड है सेक्टर के AREA को निकालने का। क्लियर है, समझ में आ गया? जल्दी से बताओ क्लियर है या नहीं? देखो, और ये राइट एंगल कैसे, ये कॉन्ग्रुएंट कैसे प्रूव होंगे? कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना भी कोई बड़ी बात नहीं है, मैं हाथों हाथ बता ही देता हूं। देखो 90 डिग्री 90 डिग्री, दोनों के दोनों कैसे हैं, दोनों के दोनों ये राइट एंगल हैं। राइट एंगल के सामने वाली साइड हाइपोटेन्यूज दोनों की इक्वल है, दोनों की इक्वल है hypotenuse, O A O B hypotenuse है, ठीक है, और OD is equal to OD. तो किसी एक ट्रायंगल में कि कोई दो राइट एंगल ट्रायंगल में अगर आप हाइपोटेन्यूज और एक साइड को इक्वल प्रूव कर दो तो आरएचएस क्राइटेरिया लग जाता है भाई। तो आपके पास आ जाएगा आपका triangle O A B is congruent to triangle, sorry O A D is congruent to triangle O B D. यहां पर मैं लिख देता हूं बाय आरएचएस क्राइटेरिया, बता चुका हूं तुम्हें, है ना, पूरा क्वेश्चन करा दिया है लेकिन फिर भी करा रहा हूं आगे मैं। ठीक, ये आ गया तो AD is equal to DB हो जाएगा, AD is equal to DB हो जाएगा, और angle AOD is equal to हो जाएगा एंगल BOD के, और ये दोनों क्या हो जाएंगे, हाफ ऑफ एंगल AOB यानी कि 60 डिग्री हो जाएंगे। कहां से आए ये, बाय सीपीसीटी, थोड़ा डायरेक्ट कर रहा हूं मैं इसे, बाय सीपीसीटी। ठीक है, अब क्या लगा दोगे भैया आप, अपना ट्रायंगल ODB ले लो। इन ट्रायंगल ODB सबसे पहले हम ले लेंगे साइन 60 डिग्री, क्या होगा आपका 60 डिग्री के लिए परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज ले लो, यानी कि BD अपॉन OB। तो ये आ जाएगा साइन 60 डिग्री की वैल्यू होती है root three upon two, BD की वैल्यू हमें निकालनी है, OB की वैल्यू है 21, तो ये आ गया 21 रूट थ्री अपॉन टू, ठीक है, is equal to BD की वैल्यू। तो ये आ गई BD की value, BD is equals to AD था, तो AB क्या हो जाएगा, AB is equals to हो जाएगा टू इंटू BD, तो हमारे पास आ गया two into twenty one root three upon two, two से टू कैंसिल आउट हो गया, ये हो गया twenty one root three centimetre. ये लो भाई, ये आ गया twenty one root three centimetre. अब आप OD निकाल लो किससे, cos 60 degree will be equals to OD upon OB। तो ये हो जाएगा cos 60 डिग्री की वैल्यू होती है वन अपॉन टू, OD की वैल्यू हमें निकालनी है, OB की वैल्यू कितनी है 21, तो ये आ जाएगा twenty one by two, OD की वैल्यू हो गई twenty one by two.
twenty one by two. ठीक है, अब आपके पास फॉर्मूला है भैया, फॉर्मूला लगा लो। क्या होता है फॉर्मूला? होता है अपना कितना, area of triangle O A B is equals to half into base. Base हमारा क्या है, बेस है हमारा ए बी, ए बी की वैल्यू हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं twenty one root three into height twenty one by two. ठीक है, इसे सॉल्व कर लेंगे तो ये आ जाएगा अपने पास कितना, ट्वेंटी वन इंटू ट्वेंटी वन, तो ये हो जाएगा हमारा वन कैरी गया टू, ट्वेंटी वन टू जा फोर्टी टू और टू, तो four four one root three upon four centimetre square. ठीक है, अब भैया हमारे पास एरिया ऑफ सेगमेंट क्या हो जाएगा, area of segment of segment area of sector में से, यानी कि 462 में से 462 माइनस 441 रूट थ्री अपॉन फोर, इसे सॉल्व कर लो, तुम्हारे पास आंसर निकल कर आ जाएगा, खत्म बात। ठीक है, तो पूरा क्वेश्चन नाना करते हुए भी करा दिया मैंने। ठीक है, तो भाई देखो इसी तरीके के बेसिक क्वेश्चन बनेंगे तुम्हारे। ठीक है, इसमें से एरिया ऑफ सेगमेंट और एरिया ऑफ सेक्टर में से। ठीक, अब ये क्वेश्चन तुम्हें करना है, तुम्हें यहां पर क्या करना है, तुम्हें यहां पर निकालना है किसका, तुम्हारे शेडेड एरिया का, शेडेड पार्ट का एरिया निकालना है। कैसे निकालोगे, देखो ऊपर वाला पार्ट तो तुम्हें साफ साफ पता चल रहा है क्या है, ऊपर वाला पार्ट तो एक सेमी circle बन रहा है। ठीक है, इसमें हमें गिवन है कि तुम्हारा जो है वो ये क्या है, ये एक स्क्वायर है 14 सेंटीमीटर का, तो अगर ये स्क्वायर है तो आपकी जो डायमीटर हो गई वो कितनी हो गई, डायमीटर 14 सेंटीमीटर हो गई इस सेमी circle की, है ना, सेमी circle की डायमीटर 14 सेंटीमीटर हो गई। तो क्या करोगे बताओ, क्या करोगे, सिंपल सी चीज है, इसकी रेडियस हो जाएगी 7 सेंटीमीटर, ऊपर वाले सेमी circle का एरिया निकल कर आ जाएगा, निकाल लोगे आराम से। फिर क्या करोगे, नीचे देखो ध्यान से, नीचे बन रहा है रेक्टेंगल, ठीक है, रेक्टेंगल में से अगर तुम क्या करो, देखो ये क्या बन रहा है, एक से, ये दोनों सेमी circle के भी हाफ हैं, यानी कि ये वन फोर्थ पार्ट है circle के, ये क्या है, ये वन फोर्थ पार्ट है circle के। रेडियस तुम्हें पता है इनकी कितनी है, ये 90 डिग्री हो गया, रेडियस तुम्हें पता है 7 सेंटीमीटर है। टोटल किसके एरिया में से, टोटल रेक्टेंगल के एरिया में से इन दोनों का एरिया सब्ट्रैक्ट कर दो। कैसे निकलेगा इनका एरिया, एरिया ऑफ सेक्टर से। तुम्हारे पास रेडियस है, तुम्हारे पास एंगल है, सेम इसका भी निकल जाएगा। तुम्हारे पास रेडियस है 7 सेंटीमीटर, तुम्हारे पास एंगल है 90 डिग्री, तो टोटल रेक्टेंगल में से इन दोनों का एरिया सब्ट्रैक्ट करोगे तो तुम्हारे पास शेडेड पार्ट का एरिया आ जाएगा, उसे ऐड कर देना सेमी circle के एरिया में, तो कंप्लीट हो जाएगा तुम्हारा क्वेश्चन। ठीक है, ये क्वेश्चन की प्रैक्टिस तुम्हें खुद से करनी है। और इसी के साथ बच्चों अपना जो आज का कार्यक्रम था किसका, mind map series का एरियाज रिलेटेड टू circle, वो यहीं पर खत्म होता है। मैं मिलता हूं तुमसे सीधा तुम्हारी नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सीरीज में, सीरीज के नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए टेक केयर, टाटा और बाय बाय।